तो इसको पानी पिलाय जाता है कि ये बारिस के पानी से हो ये जबर दसता है खुडी हुए यह दोस्तों देख यतों से ढूर जाती है घृत गई घ्क घृत्धा नमस्केर नमस्कार दोस्तों इस वक्त हम मौझूद है राजस्तान की गुड़ा विजा गाव में और यहां की राजस्तानी खेती बाड़ी क्या-क्या होती है तो आई जानते हैं पहले सबसे पहले तुमबा से शुरुआत करते हैं तो सर नमस्कार क्या नाम आपका नर्पत लाल्चवान है नर्पत जी हमको पूरा राजस्तानी जो खेती बाड़ी दिखाएंगे तो सबसे पहले यह क्या इसा पूरा घर के ऊपर यह चा गया है क्या यह इसके बारे में बताऊंगा मैं आपको हां जैसे मैं बता रहो जैसे यह चक्की जैसे अगसे बनकी जाओ कि आपको कैसे कैसे लगता है कैसे नहीं लगता है और जाती है तो दोस्तों और भी नर्पजी कुछ दिखाने की कोशिज करेंगे सबसे पहले इनों ने तुमबा दिखाया को किसी को पसंद नहीं है दोस्तों आब हम आ चुके हैं नर्पजी के खेत में तो नर्पजी यह दोस्तों यह कवाड़ी और एहेरी के बीच में होते हुए हम अंदर पर्वेश कर रहे हैं अभी कुछ नर्पाजी हमको बताएंगे क्या दिखा रहे है नर्पाजी जैसे आप देखे यह काकड़ी अच्छा अब यह कच्छी है पकी नहीं है यह और बढ़ेगी आगे और फिर बाद में पकेगी अच्छा तो इसको पानी पिलाया जाता है कि यह बारिस के पानी से तो होती है मगर बारिस कम होती तो हमें पिलाना भी पड़ता है अच्छा अच्छा इसको पानी पिलाना भी पड़ता है दोस्तों आपने सहर में काकड़ी तो बहुत देखी होगी लेकिन यह काकड़ी का टेस्ट अलगी है मे अवाली बस पूदिन काहां से उत्रेगी यह से हट जाएगी अपना आप अचा जयसे दो दिन बाद में अपना यहां से हट जाएगी अपना हम नस्थी की खेट में आएं और बता रहें एक चोल है बताइए यह वहाँ जौल रही है अधार हैं नस्थी है बारिस की कम यह कोड़े रख गएंग लगा है तो यह बार राजस्तान में बारिस कम है क्या हो में इसको ऐख़ी और मोट कीद़ ही любов यहां यह क्या हम अजीब से दीख रहा है बाजरी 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 वोगनी होती है तो यह कौन से महीने में खाई जाती है ज्यादा जो बाजरा सब्सक्राइब कर दोस्तों चलते चलते में ठक गया हूँ नर्पजी देख सकते कितना दूर पहुंच गया है और मैं पिछे रह गया हूँ और मुझे बाजरे के अंदर घर्मी बहुत लग रही है तो आई नर्पजी से कुण जानते हैं जैसे बोल थे सिती में रहते हैं और गोमते हैं यह थैसे आप सोचों बब कब्वार गाओं भी आया करो गाओं का क्ल्च्र देखो तब ही आपको पता चलेगा कि हम गाओं में किस तरह रहते हैं और गाओं में कैसे क्या होता है यह के आपको पता चलेगा W नरपर जी को बहुत बहुत धन्यावाद जै हिन जे भारत जै जवान जै किसान गशंद दोस्तों असली अगर आप जीवन जीना चाहते हैं सुक जीवन का लेना चाहते है आनल तो खे गावों में आना चाहिए गावों के खेतों में राजस्थान में खास करके सेरों में तो पतली-पतली गलिया है लेकिन जो असली सुख है कर देखिए हाँ